नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बनाएंगे सोया मेथी की बहुत ही टेस्टी और एकदम सिंपल तरीके से सब्जी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो मेरे बच्चे को सुबह सुबह स्कूल जाना है, तो दोस्तों मैं लंच तैयार कर रही हूँ, तो सोया मेथी की सब्जी ही देंगे इसको। तो दोस्तों हमने सोया मेथी को अच्छे से धुल लिया था साफ़ करके और धुल के रख लिया है। यहाँ पे देखिए दोस्तों हमने आलू भी छील लिया है, जो ख़राब था उसको मैंने निकाल दिया है। अब यहाँ पे इसको हम दो तरीके से काट सकते हैं, एक थोड़ा बड़ा काट सकते हैं और एक में चार चार भाग कर सकते हैं और एक में दो ही भाग कर सकते हैं। जैसे आप का, आप काटना चाहते हैं उस हिसाब से आलू काट सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे हम आलू को ऐसे काट ले रहे हैं, थोड़ा बड़ा बड़ा, ये देखिए। तो यहाँ आलू को हमने काट लिया है दोस्तों। अब हम सोया मेथी को काटेंगे, तो मैंने बीच से काट लिया है, बीच से काट के ऐसे मोड़ लिया है। अब इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये देखिए दोस्तों, इसी तरह हमें इसको काट लेना है। इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों। इसमें हम ज़्यादा मसाले का प्रयोग नहीं करेंगे, हमारे बच्चे को भी बहुत ही पसंद है सोया मेथी की सब्ज़ी। तो देखिए दोस्तों हमने सोया मेथी को भी काट लिया है और यहाँ पे हमने तड़का लगाने के लिए यहाँ पे लहसुन लिया है। लहसुन को जो है हम दो भाग में कर लेंगे दोस्तों, और हरी मिर्च और लाल मिर्च को भी मैंने काट लिया था। तो चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी थी, तो हमने इसमें सरसों का तेल डाल दिया है। तेल भी देखिए दोस्तों अच्छे से गर्म भी हो चुका है। तो यहाँ पे हम पहले जीरा डालेंगे। तो देखिए दोस्तों जीरा जो हमारा चटक गया है। अब जो मैंने लहसुन काट रखा था उसको डाल देंगे और इसको हम थोड़ा हल्का सुनहरा करेंगे पहले। तो देखिए दोस्तों लहसुन जो है हल्का सुनहरा हो चुका है। तो अब इसमें हम जो हरी मिर्च काट रखी थी उसको डाल देंगे। अब दो यहाँ पे मैंने सूखी लाल मिर्च ली है, उसको भी डाल दिया है। तड़का देखिए दोस्तों हमारा जो है पक चुका है, एकदम लाल हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आलू। आलू आलू को पहले फ्राई करने से दोस्तों बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है और आलू जो है फ्राई करने से जल्दी पकता है और जो है सोया मेथी के साथ डालेंगे तो सोया मेथी जल्दी पक जाती है और आलू जो है देर में पकता है। तो यहाँ पे पहले हम आलू को ही अच्छे से तड़के में भूने भून ले रहे हैं। तो देखिए दोस्तों आलू है जो है हमारा तड़के में अच्छे से भुन चुका है, आप लोग देख सकते हैं। अब इसमें हम साग को डाल देंगे, सोया में सोया मेथी का जो साग है उसको डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सारा हमने डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से चला देंगे, मिक्स कर देंगे अच्छे से। यहाँ पे दोस्तों हम कोई भी मसाले का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दोस्तों नमक स्वाद अनुसार। तो नमक भी डाल दिया है, इसको ऐसे ही हम चला देंगे, अच्छे से मिला देंगे। तो देखिए दोस्तों हमने इसको अच्छे से मिला दिया है। अब इसको हम ढक के पका लेंगे।
इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही टेस्टी बनती है हमारी सोया methi ki sabji. तो चलिए दोस्तों, अब जब तक हमारी सब्ज़ी पक रही है, जब तक हम आटा को गूंद लेते हैं। तो यहाँ पे हमने आटा लिया है, इसको अच्छे से चाल लिया है। चालने के बाद इसको हम पानी डाल के गूंद लेंगे, नॉर्मल पानी से ही गूंदेंगे। आप चाहे तो इसमें नमक भी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें पराठे बनाने हैं। तो यहाँ पे हम नमक नहीं डाल रहे हैं। और इधर देखिए दोस्तों, सब्ज़ी भी हमारी बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। गैस को हमने बंद भी कर दिया है। और देखिए आलू भी अच्छे से पक चुका है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी है दोस्तों, एक बार ट्राई करेंगे तो पता चलेगा कि बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। तो सारी सब्जी को जो है इसी में हम निकाल लेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसको हमने निकाल लिया है। तो चलिए अब हम पराठे बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने छोटी-छोटी लोइयाँ कर ली, कर ली है और उंगलियों की सहायता से इसको बढ़ा लेंगे। इसमें सूखा आटा लगा के इसको हम बेल लेंगे। तो देखिए थोड़ा बेलने के बाद हम यहाँ इसके ऊपर तेल लगा देंगे। आप जो भी तेल खाते हो वो लगा सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे। सूखा आटा और तेल लगाने से अंदर ये रहता है, पराठे जो है हमारे परतदार बनते हैं और आप निकालेंगे तो एक एक परत जो है बाहर निकल जाएगी इसमें। तो देखिए दोस्तों, हम ऊपर भी ऐसे लगा देंगे, थोड़ा सा सूखा आटा ऐसे ही लगा दे रहे हैं। अब इसको हम ऐसे मोड़ लेंगे। अब इसको चलिए दोस्तों सूखा आटा लगा के इसको हम बेल लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने पराठे को जो है बेल लिया है, ये देखिए। और इधर हमने गैस पे तवा भी रख दिया था। तवा जो है हमारा गर्म भी हो चुका है। तो चलिए पराठे को हम डाल देते हैं इस पर। तो देखिए एक तरफ सिक चुका है तो इसको हम पलट देंगे। अब इस तरफ हम तेल लगा देंगे। अब, अब तेल लगा के हम पलट देंगे फिर से, और फिर से दूसरी तरफ हम तेल लगा देंगे। और देखिए दोस्तों, हमारा जो पराठा है देखिए कितना फुला फुला बना है, आप लोग देख सकते हैं। अब इसी तरह हम दूसरा भी पराठा बना लेंगे। तो देखिए दोस्तों, दूसरा भी पराठा बन के हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है, ये देखिए। और देखिए इसमें एक एक परत जो है अच्छे से खुल रही है पराठे का, देख सकते हैं आप, दोनों में ऐसे ही है। तो हम यहाँ पे खाने के लिए निकाल लेते हैं दोस्तों। तो थोड़ी सी यहाँ से यहाँ पे हम सब्जी निकाल ले रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, सब्जी, soya methi ki sabji और पराठा हमारा बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है दोस्तों। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।